नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षाप्रवाह में। तो दोस्तों ये वाली जो वीडियो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है class 12th के physical Education वाले बच्चों के लिए। तो बेटा जैसे आप सभी को पता है कि सीबीएसई ने अपनी वेबसाइट पर model test paper अपलोड कर दिए हैं और इसका पैटर्न वही है जो आपका सेकंड टर्म का बोर्ड एग्जाम पैटर्न होने वाला है। लेकिन वो जो क्वेश्चन पेपर सीबीएसई ने अपने साइट पर अपलोड किया है वो इंग्लिश मीडियम में है और आपको मेरी इस वीडियो में आपका पेपर मिलेगा hindi medium में, वो भी सॉल्यूशन के साथ। तो टाइम को वेस्ट ना करते हुए शुरू कर लेते हैं वीडियो। तो बेटा आपका जो सेकंड टर्म का बोर्ड पेपर है वो दो घंटे के टाइम में आपको कंप्लीट करना होगा। थर्टी फाइव मार्क्स का आपका पेपर होगा, आप सभी को पता है। कुछ जर्नल निर्देश यहाँ पर आपको दिए गए हैं, वो हैं कि आपका जो प्रश्न पत्र होगा वो तीन खंडों में डिवाइड होगा, खंड ए, बी और सी। खंड ए में आपके नौ प्रश्न होंगे जिसमें से आप सात प्रश्न आपको करने हैं, कोई भी दो आप छोड़ सकते हो। प्रत्येक प्रश्न का दो अंक हैं और आप तीस से पचास शब्दों में उसका उत्तर दे सकते हो। इसके अलावा खंड बी में आपके पांच प्रश्न हैं जिसमें से आपको तीन प्रश्न करने हैं और प्रत्येक प्रश्न के लिए तीन अंक निर्धारित हैं और इसकी अधिकतम सीमा शब्दों की हो सकती है अस्सी से सौ शब्द। खंड सी में बेटा आपके चार प्रश्न हैं जिसमें से आपको तीन प्रश्न करने हैं और प्रत्येक प्रश्न का जो अंक है वो चार अंक निर्धारित हैं और इसके अंदर आपकी अधिकतम सीमा सौ से डेढ़ सौ शब्द की है। तो बेटा शुरू करते हैं हम खंड ए। बेटा मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि मैंने जो क्वेश्चंस के आंसर यहाँ पर लिखे हैं वो इस तरह से लिखे हैं कि आपको जल्दी से समझ आ जाएं, लेकिन वो थोड़े से वर्ड लिमिट में ज़्यादा हो सकते हैं या कहीं पर कुछ कम रह सकते हैं। उसका रीज़न ये है कि अगर आपको चार पॉइंट में से कोई दो पॉइंट ईजी रखते हैं तो आप उन दो पॉइंट को याद कर लें और बाकी के दो पॉइंट को आप छोड़ दें। तो बेटा आपका सबसे पहला क्वेश्चन है कि अर्ध मच्छिंद्रासन के दो लाभ बताने हैं। आप अगर एक लाभ बताते हैं तो आपको एक मार्क्स मिलेगा और अगर आप दोनों बताते हैं तो दोनों मिलेंगे। तो आ, इसका आंसर हम इस तरह से लिख सकते हैं कि अर्ध मच्छिंद्रासन के लाभ निम्नलिखित हैं, जिसमें कि फर्स्ट है ये अतिरिक्त चर्बी को कम करता है, शरीर को सुंदर और मजबूत बनाता है। दूसरा, यह श्वसन प्रणाली के लिए फ़ायदेमंद है तथा यह मधुमेह से पीड़ित लोगों के लिए सहायक है। तीसरा, यहाँ पर बेटा ये जो यहाँ पर आपने शासन पढ़ा है तो ये श्वासन ना होके श्वसन है, ठीक है, थोड़ा सा यहाँ पे प्रिंटिंग मिस्टेक है। और थर्ड है आपका यहाँ पे ये पेट दर्द, तनाव और सिर दर्द को ठीक करता है। फोर्थ है आपका रीढ़ की हड्डी और पीठ की मांसपेशियों को भी ये मजबूत करता है। आपका सेकंड प्रश्न है उदाहरण की सहायता से विस्फोटक शक्ति को परिभाषित कीजिए। तो अगर आप विस्फोटक शक्ति बताते हो तो एक नंबर और उदाहरण के साथ बताते हो तो दो नंबर।
विस्फोटक शक्ति, तो यह गति के साथ प्रतिरोध को दूर करने की क्षमता है। इसका उपयोग लंबी कूद, ऊंची कूद, ट्रिपल जंप, वॉलीबॉल में स्मैशिंग या स्पाइकिंग के लिए कूदने, बास्केटबॉल में रिबाउंड के लिए कूदने जैसे टेक ऑफ जंपिंग इवेंट में किया जाता है। क्वेश्चन नंबर तीन, जो कि आपका दो नंबर का प्रश्न है, इसमें आपसे पूछा गया है कि व्यक्तित्व और प्रेरणा को परिभाषित करें। अगर आप व्यक्तित्व की डेफिनेशन देंगे तो एक नंबर और प्रेरणा की देंगे तो दो नंबर। तो व्यक्तित्व की परिभाषा यहाँ पर आपको दी गई है बेग और हंट के अनुसार। इनका कहना है कि किसी व्यक्ति की संपूर्ण व्यवहार पैटर्न को उसकी विशेषताओं की समग्रता से संदर्भित करता है। सेकंड, वैलेंटाइन ने डेफिनेशन दी है कि व्यक्तित्व विरासत में मिली और अर्जित संस्थाओं का योग होता है। थर्ड, सिगमंड फ्रायड का कहना है कि व्यक्तित्व एक व्यक्ति की अनूठी सोच, भावना और व्यवहार है जो विभिन्न स्थितियों के साथ बना रहता है। तो उपरोक्त तीनों परिभाषाओं के आधार पर हम कह सकते हैं कि व्यक्तित्व व्यक्ति की आंतरिक और बाहरी संस्थाओं का कुल योग है। आप इसमें से कोई सी भी एक डेफिनेशन जो आपको इजी लगे याद कर सकते हैं। सेकेंड है प्रेरणा की परिभाषा। तो ऋषि ने कहा है कि प्रयास करने की इच्छा को प्रेरणा कहा जाता है। कुक्स एंड स्टील ने कहा है कोई भी स्थिति जो हमारे कार्य को सक्रिय और निर्देशित कर सकती है प्रेरणा कहलाती है। मार्गन और किंग कहते हैं कि प्रेरणा किसी व्यक्ति या जानवर के भीतर की स्थिति को संदर्भित करती है जो व्यवहार को किसी लक्ष्य की ओर ले जाती है। जॉनसन का कहना है कि प्रेरणा जीवों के व्यवहार को इंगित और निर्देशित करने वाली गतिविधियों के एक सामान्य पैटर्न का प्रभाव है। तो बेटा आपको इसमें से जिसकी डेफिनेशन इजी लगती है आप उस डेफिनेशन को याद कर लें। आपका क्वेश्चन नंबर फोर है S P D R A S D का पूर्ण रूप लिखिए। यहाँ पर ये जो आर है ये आर ना होकर के और है, इसका मतलब आपको एस पी डी और ए एस डी का पूर्ण रूप लिखना है। अगर आप इसमें से किसी एक का बताते हैं तो एक नंबर और दोनों बताते हैं तो दोनों नंबर। तो ए पी डी को हम बोल सकते हैं आत्मकेंद्रित स्पेक्ट्रम विकार, ठीक है। और आपका एस पी डी इसको आप बोल सकते हो सेंसरी प्रोसेसिंग डिसऑर्डर यानी संवेदी प्रसंस्करण विकार। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका, व्यायाम करने के कारण पेशीय तंत्र में होने वाले किन्हीं चार परिवर्तनों की सूची बनाओ। अगर आप चार परिवर्तन लिखते हैं तो आधा आधा नंबर करके आपको चार मार्क्स मिल जाएंगे। तो पेशीय तंत्र में होने वाले परिवर्तन निम्नलिखित हैं, जिसमें कि पहला है मांसपेशियों के आकार में परिवर्तन। नियमित व्यायाम मांसपेशियों की कोशिकाओं को बड़ा करने में मदद करता है, जो बदले में मांसपेशियों के आकार को बदलने में मदद करता है।
दूसरा है रक्त की आपूर्ति में वृद्धि। तो मांसपेशियों को नियमित व्यायाम करने से रासायनिक पदार्थ जैसे ग्लाइकोजन, फास्फोरेटाइन, पोटेशियम आदि मिलते हैं। यह रासायनिक पदार्थ की रक्त की गति को आगे बढ़ाते हैं। तीसरे पॉइंट में आप लिख सकते हो उचित रक्त संचार, यानी आराम के दौरान रक्त शरीर का एक चक्कर 21 सेकंड में लगाता है, लेकिन व्यायाम करते हुए वो 15, 10 या 8 सेकंड में ही चक्कर को पूरा कर लेता है। व्यायाम के दौरान हृदय की मांसपेशियां तेजी से काम करती है। चौथे पॉइंट में आप लिख सकते हो हड्डियों और जोड़ों पर प्रभाव। व्यायाम करने से हमारी हड्डियां सख्त हो जाती हैं और वे अधिक समय तक काम करती हैं। इसका असर हमारे जोड़ों पर भी पड़ता है। इस प्रकार व्यायाम करने से हड्डियां और मांसपेशियां मजबूत होती हैं। क्वेश्चन नंबर छः है दोस्तों आपका, आइसोटोनिक पद्धति क्या है और इसका उपयोग किस क्षमता को विकसित करने के लिए किया जाता है। अगर आप पद्धति के बारे में बताएंगे तो एक नंबर और उसको किस प्रकार विकसित कर सकते हैं तो दो नंबर। तो सबसे पहले इसको जान लेते हैं आइसोटोनिक विधि है क्या। तो आइसोटोनिक अभ्यास उन्नीस सौ चौवन में डी लॉरेन द्वारा पेश किए गए थे। यह शब्द ग्रीक शब्द आइसो से आया है जिसका अर्थ होता है समान और समान। इसके अंतर्गत मांसपेशी समूह आराम करता है जिसके दौरान मांसपेशियां अपनी लंबाई बढ़ाती हैं। ये वे आयाम हैं जिसमें तीसरे व्यक्ति को सीधी गति दिखाई देती है। इस मामले में व्यक्तिगत पेशी प्रयासों को दृश्यमान आंदोलन के द्वारा दर्शाया गया है। तीसरा, आइसो आइसोटोनिक अभ्यासों में, ये अभ्यासों होगा, ठीक है, अभ्यासों में तेजी से आंदोलनों को संकुचन के प्रति बर्द परिवर्तन और संबंधित जोड़ों के विरोध फ्लेकर्स और एक्सटेंसर के विश्राम द्वारा पूरा किया जाता है। संकुचन का वह प्रकार जिसमें हम वस्तुओं की गति को नोटिस करते हैं आइसोटोनिक संकुचन कहलाते हैं। फोर्थ पॉइंट में आप लिख सकते हैं कि हल्के वजन या डंबल आदि के साथ व्यायाम करना अधिकांश व्यायाम इस श्रेणी के अंतर्गत आते हैं जिनका उपयोग शक्ति विकसित करने के लिए किया जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवन देख लेते हैं बेटा। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि आपको ए डी एच डी के किन्हीं दो लक्षणों और कारणों का उल्लेख करना है। आप इनके लक्षण और कारण बताएंगे तो आपको दो नंबर मिलेंगे। तो सबसे पहले हम बताएंगे ए डी एच डी के लक्षण। बच्चों में इसके लक्षण अलग होते हैं और वो क्या होते हैं, तो वे दैनिक जीवन की गतिविधियां नहीं कर पाते। वे से मतलब है बच्चे। ए डी एच डी से प्रभावित जो बच्चे होते हैं वो दैनिक जीवन की गतिविधियां सही से नहीं कर पाते, अपने नियमित काम भी भूल जाते हैं। उन्हें ऐसी गतिविधियां करना पसंद ही नहीं होता जिनमें स्थिर बैठने की आवश्यकता हो, वो आसानी से विचलित हो जाते हैं। और वयस्कों में ए डी एच डी के लक्षण वो अलग होते हैं। वयस्क लोग हमेशा चिंतित रहते हैं, हीन भावना से ग्रसित हो जाते हैं, अव्यवस्थित रहते हैं और आसानी से चिड़चिड़े हो जाते हैं। उनको चीज़ें याद रखने में भी दिक्कत होती है।
अब एडीएचडी के कारण क्या हैं? एक नंबर अगर आप उसका बताएंगे प्रभाव तो वो, और एक नंबर अगर आप बताएंगे कि कारण क्या है तो सबसे पहला कारण हो गया अनुवांशिकता। यदि किसी माता पिता किसी बच्चे के माता पिता एडीएचडी से पीड़ित हैं तो बच्चों में भी उसकी संभावना होती है। सेकंड है आपका आहार। कुछ शोधों ने साबित कर दिया है कि एक विशेष प्रकार का भोज्य पदार्थ एडीएचडी पैदा करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तीसरा, मस्तिष्क और विकृति की कम दक्षता। यदि मस्तिष्क के आकार में विकृति है तो वह तंत्रिका संतुलन का कारण बनती है, जो कि एडीएचडी का कारण भी बन सकती है। इसके अलावा शराब और नशीले पदार्थों का सेवन भी एडीएचडी का कारण हो सकता है। क्यों? क्योंकि शराब और नशीली दवाओं का सेवन हमारे मस्तिष्क की कोशिकाओं को क्षति पहुंचाता है, जो बाद में एडीएचडी का कारण बन जाती हैं। क्वेश्चन नंबर एट में आपसे पूछा गया है कि लेकरेशन क्या है और इसे कैसे प्रतिबंधित किया जा सकता है। तो लेकरेशन बताना है सबसे पहले हमको। तो लेकरेशन एक प्रकार की चोट को कहा जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप त्वचा में एक अनियमित ब्रेक हो जाता है, जिसे आमतौर पर हम कट लगना कहते हैं। लेकिन इस फटे, ये गांव ना होकर घाव है, फटे घाव के रूप में भी परिभाषित किया जा सकता है। घाव तब होते हैं जब कोई वस्ता वस्तु त्वचा से टकराती है और त्वचा को खोल देती है। इसको कई कारणों से हो सकता है, कोण, बल, गहराई या वस्तु के आधार पर भी हो सकता है। कुछ घाव दूसरों की तुलना में अधिक गंभीर होते हैं, जो गहरे उत्तर तक पहुंच जाते हैं और गंभीर रक्तस्राव की ओर ले जाते हैं। रक्तस्राव मतलब लगातार रक्त का बहना, वो कंडीशन कहलाएगी आपकी रक्तचाप। और इस घाव के उपचार क्या हैं या उपचार के चरण किस प्रकार हैं, तो सबसे पहले तो अगर उस चोट को आप दबा लो तो हो सकता है कि रक्त रुक जाए। अगर ना रुके तो उसके बाद पानी और साबुन से प्रभावित हिस्से की सतह को अच्छे से साफ़ करो और उसके बाद या तो कोई पट्टी, साफ़ कपड़े की पट्टी बांध दो, उस पर ढक दो या फिर बैंडेड लगा दो। अगर इसके बाद भी रक्त जारी रहता है तो उसकी ड्रेसिंग करवाओ। ड्रेसिंग के बाद में भी अगर नहीं रुकता है तो चोट ज़्यादा गहरी आपको लगता है ड्रेसिंग से फ़र्क नहीं पड़ेगा तो जल्दी से डॉक्टर के पास जाएं और टाँके लगवाएं। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका, सी डब्ल्यू एस एन के लिए शारीरिक गतिविधियों को सुलभ बनाने के किन्हीं दो रणनीतियों की सूची बनाइए। मतलब हम सी डब्ल्यू एस एन यानी विशेष विशेषताओं वाले बच्चों के साथ किस तरह से उनकी शारीरिक गतिविधियों को आसान बना सकते हैं। अगर हम इन रणनीतियों की सूची बनाएंगे दो, तो हमें दो नंबर मिलेंगे। तो रणनीतियाँ निम्नलिखित हैं। पहली तो रुचि, शारीरिक गतिविधियाँ अधिकतम भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए विशेष आवश्यकता वाले बच्चों की रुचि, क्षमता और सीमा पर आधारित होनी चाहिए। ठीक है, मतलब उनकी उनको वो चीज़ इंटरेस्टिंग भी लगनी चाहिए। दूसरा है क्षमता, यानी कि विशेष आवश्यकता वाले बच्चों की शारीरिक और मानसिक स्थिति पर भी विचार करना चाहिए। तीसरा मेडिकल चेकअप। सबसे पहले विशेष ज़रूरत वाले बच्चों का मेडिकल चेकअप करवाना चाहिए, क्योंकि इसके बिना हम बच्चों की विकलांगता के बारे में जान ही नहीं सकते। चौथा है बेटा उपकरण। उपयोग किए जाने वाले उपकरण बच्चों की क्षमता और स्तर के अनुसार होने चाहिए। ये रंग, आकार और वजन में अलग-अलग हो सकते हैं। पांचवा है चिंता या अतिरिक्त ध्यान। सी डब्ल्यू एस एन के लिए शारीरिक रणनीतियों पर निर्णय लेते समय तनाव वाले हल्के संगीत से बचने के लिए अतिरिक्त समय की तथा अतिरिक्त देखभाल की ध्यान देने की आवश्यकता होती है। तो बेटा ये थे आपके नौ क्वेश्चन, जिसमें से आप कोई से भी सात क्वेश्चन अपने पेपर में कर सकते हैं। ठीक है बेटा, अभी है खंड बी। तो खंड बी के बारे में हमने क्या पढ़ा था कि पूरे पांच प्रश्न हैं खंड बी में, उसमें से कोई भी तीन आप कर सकते हो, जो दो आपको नहीं आते आप उन्हें छोड़ सकते हैं। तो इसमें पहला प्रश्न है आपका क्वेश्चन नंबर टेन, और इसमें पूछा गया है कि प्रेरणा की किन्हीं चार तकनीकों की सूची बनाएं और संक्षेप में समझाएं। तो यहाँ पर प्रेरणा की चार तकनीक और उनके बारे में संक्षेप में वर्णन निम्नलिखित है। पहला है बेटा लक्ष्य निर्धारण। लक्ष्य निर्धारण प्रेरणा की सबसे शक्तिशाली तकनीकों में से एक है। अपने लक्ष्य के बारे में बहुत विशिष्ट और स्पष्ट होना चाहिए। दूसरे शब्दों में कि एक एथलीट को ये बहुत अच्छे से स्पष्ट होना चाहिए कि उसको क्या करना है, कैसे करना है और क्यों करना है। दूसरा सुदृढ़ीकरण। तो सुदृढ़ीकरण पुरस्कार और दंड का उपयोग है, जो या तो एक निश्चित कार्रवाई को प्रोत्साहित करने के लिए या भविष्य में इसे कम करने के लिए काम करता है। तीसरा है बेटा प्रगति का ज्ञान। एथलीट को अपने बारे में अपनी क्षमता, गुणवत्ता, व्यवहार के बारे में पूरी तरह से पता होना चाहिए। समय समय पर उसकी प्रगति के बारे में उसको जागरूक भी किया जाना चाहिए। उसको पता होना चाहिए कि उसके अंदर कितनी क्षमता है या कितनी क्षमता को वो प्राप्त कर सकता है। चौथा है बेटा नौकरियां। तो उत्कृष्ट खिलाड़ियों को उनकी उपलब्धि और शैक्षिक योग्यता के अनुसार अच्छी नौकरियों की पेशकश की जाती है या की जा सकती है। ऐसे बहुत से विभाग हैं जो अच्छे खिलाड़ियों को नौकरी प्रदान करते हैं, जैसे कि विभिन्न राज्यों में पुलिस विभाग जल्दी से नौकरी दे देता है अच्छे खिलाड़ियों को। इसके अलावा भारतीय रेलवे है, बैंक है, एयर इंडिया है, यहाँ पर भी जॉब मिल जाती है। बेटा पांचवा है सकारात्मक दृष्टिकोण और वातावरण। तो एक सफल प्रशिक्षण कार्यक्रम के लिए सकारात्मक दृष्टिकोण और वातावरण का होना सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। प्रशिक्षक और प्रशिक्षु का एक दूसरे के प्रति और गतिविधि के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण भी होना चाहिए। एक एथलीट को प्रेरित करने के लिए सौहार्दपूर्ण वातावरण महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो बेटा अगर आप इसको लिखेंगे तो इस क्वेश्चन में आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे, तीन मार्क्स मिलेंगे। तो इसी तरह से, क्योंकि अब आपका ये खंड क बी शुरू हो गया है और उसमें तीन मार्क्स के प्रश्न हैं, तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह देख लेते हैं। संज्ञानात्मक अक्षमता को इसके लक्षणों सहित समझाइए। तो अगर आप संज्ञानात्मक अक्षमता के बारे में बताते हैं तो एक नंबर और फिर उसके लक्षण बताते हैं तो बाकी के दो नंबर, इस तरह से आप तीन नंबर ले जाएंगे। तो लक्षणों सहित व्याख्या कर लेते हैं पहले संज्ञानात्मक अक्षमता की। तो संज्ञानात्मक अक्षमता है क्या? यह वह मानसिक विकार श्रेणी आती है। संज्ञानात्मकता विकार के कारण व्यक्ति के सीखने, बोलने, याद रखने और समस्या के समाधान की कौशल जो क्षमता होती है वो बाधित हो जाती है, रुक जाती है। संज्ञानात्मक विकार के कारण व्यक्ति प्रलाप रोग से पीड़ित हो जाता है। प्रलाप यानी कि अपने आप को कोसना, दुखी होना, है ना। इसके अलावा वह यह याद रखने की शक्ति और तर्क शक्ति पर भी ये प्रतिकूल प्रभाव डालती है। आमतौर पर इसके विभिन्न लक्षण होते हैं, जैसे कि सबसे पहला स्मृति विकार, जिससे सुनने और फिर याद रखने की क्षमता में समस्या आ जाती है। दूसरा हाइपर एक्टिविटी, यानी बैठने खड़े होने की अवस्था में व्यक्ति हाइपर हो जाता है और व्यक्ति बहुत जल्दी में रहता है। इसके अलावा तीसरा है संज्ञानात्मक अक्षमता के कारण क्या हैं। आमतौर पर मस्तिष्क की समस्याएं जैसे कि ट्यूमर है, सिर में चोट लग गई, सदमा हो गया, संक्रमण हो गया, हानिकारक मस्तिष्क न्यूरोटॉक्सिन, अनुवांशिकता या मस्तिष्क से संबंधित किसी भी अन्य प्रकार की बीमारी के कारण ये समस्या पैदा हो सकती है। सेकंड है बेटा, यह किसी व्यक्ति की याद रखने की शक्ति को, सीखने के कौशल को और नियमित गतिविधि को करने की क्षमता को प्रभावित करती है। जैसे कि ट्यूमर या मस्तिष्क के हिस्से पर सिर की चोट के मामले में जो भाषण नियंत्रण को नियंत्रित करता है उस व्यक्ति के बोलने के कौशल को प्रभावित कर सकता है। इसी तरह यदि ब्रेन ट्यूमर या सिर में चोट मस्तिष्क के उस हिस्से में हो जाए जो शारीरिक गतिविधि में बाधा उत्पन्न, बाधा ना होकर के बेटा ये बाधा है, ठीक है, बाधा उत्पन्न कर सकता है या अन्य शारीरिक गतिविधियों को बाधित कर सकता है। बेटा अभी है आपका क्वेश्चन नंबर बारह, जो है खेल चोटों में वर्गीकरण की व्याख्या करने के लिए आपको एक फ्लो चार्ट बनाना है। और क्योंकि खेल में चोटें तीन प्रकार की होती हैं तो अगर आप तीनों चोटों को अच्छे तरह से एक्सप्लेन करेंगे तो one plus one plus one marks मिलेगा। तो चलिए देख लेते हैं आपका फ्लो चार्ट। तो बेटा ये हम देख सकते हैं यहाँ पे खेल चोटों का वर्गीकरण यहाँ पर किया गया है। तो सबसे पहले है आपकी बाहरी चोटें, फिर हैं आपकी आंतरिक चोटें, बाहरी चोटें आपकी जो दे रखी हैं वो कोमल मुलायम ऊतक पर हो सकती हैं, जैसे कि रगड़ हो गया, गुमचोट हो गया, विदारण हो गया, चीरा हो गया। इसके अलावा आपकी जो आंतरिक चोटें हैं वो आंतरिक चोटों में आपके दो प्रकार बताए गए हैं, कोमल मुलायम ऊतक और कठोर ऊतक। कोमल मुलायम ऊतक में हो जाता है जैसे कि मोच आ गया या खिंचाव हो गया, लेकिन कठोर ऊतक की जो चोटें होती हैं वो आपको अधिक परेशान करती हैं। कठोर ऊतक की चोटों को अगर बेटा हम देखेंगे तो उसमें है जैसे सबसे पहले निचले दब जबड़े का विस्थापन हो जाना, कंधे के जोड़ का विस्थापन हो जाना, कूल्हे के जोड़ का विस्थापन हो जाना या कलाई के जोड़ का विस्थापन हो जाना। इसके अलावा आपकी हड अस्थि भंग यानी कि हड्डी का टूट जाना, फ्रैक्चर आ जाना, जैसे कि पहला हो गया तनाव अस्थिभंग, कच्चा अस्थिभंग, बहुखंड अस्थिभंग जो कि बहुत ही भयानक स्टेज है, और उसके बाद अनुप्रस्थ अस्थिभंग, तिरछा अस्थिभंग, पचड़ी अस्थिभंग जिसको हम इम्पैक्टेड फ्रैक्चर भी बोलते हैं। इसके अलावा आपको टेनिस एल्बो पे चोट होना, टेंडिनाइटिस होना, पिंडली की चोट होना और कंधे की चोट होना। तो बेटा आपको इस तरह से एक डायग्राम जिसको हम फ्लो चार्ट बोलेंगे आपको बनाना पड़ेगा खेल चोटों के लिए, और इस आ, को बनाने के बाद आपको मिलेंगे तीन मार्क्स। आप देख लेते हैं बेटा आपका क्वेश्चन नंबर थर्टीन। इसके अंदर आपसे पूछा गया है कि अस्थमा की रोकथाम के लिए उपयोग किए जाने वाले किन्हीं तीन आसनों की सूची बनाइए और प्रत्येक के दो दो लाभ लिखिए। तो अस्थमा की रोकथाम के लिए प्रयोग में लाए जाने वाले तीन आसन कौन से हैं? तो सबसे पहला तो है गोमुखासन। तो गोमुखासन से होने वाले लाभ क्या-क्या हैं? तो अस्थमा से बचाव के लिए उपयोगी होता है, साथ ही साथ वजन भी कम करता है। इसके अलावा बेटा यहाँ पर आप गोमुखासन के बारे में थोड़ा सा लिख भी सकते हैं कि क्या है, किस तरह से इस आसन को बनाया जा सकता है। इसके अलावा शरीर को सुडौल बनाया जा सकता है, लचीला और आकर्षक बनाया जा सकता है गोमुखासन के द्वारा। सेकंड है बेटा आपका पर्वतासन, और पर्वतासन से होने वाले लाभ क्या हैं? तो सबसे पहले तो यह आ, आ, यह आसन ये आसन है अस्थमा के रोगियों के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। सुक्त रक्त का निर्माण और संचार ये करता है, मधुमेह तथा पेट के रोग को दूर करने में भी सहायक है, कब्ज दूर करता है, खांसी से बचाता है, चेहरे और त्वचा को भी आकर्षक बनाता है। अब है बेटा आपका तीसरा आसन सुखासन। सुखासन से होने वाले लाभ क्या हैं? यह आसन बहुत देर तक ध्यान अध्ययन आदि के लिए उपयोग में लाया जाता है। इसके अलावा अस्थमा रोगियों के लिए भी यह आसन बहुत ज़्यादा लाभदायक सिद्ध होता है। अब आ जाते हैं बेटा आपके क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है आपका फार्टलेक पद्धति।
छठा है आपका स्नायु छठा है आपका स्नायु संस्थान की गतिशीलता। स्नायु संस्थान की मोटर इंद्रिय स्नायु शरीर के अंगों की गतिशीलता को निर्धारित करती है। प्रशिक्षण के द्वारा हम एक सीमा तक स्नायु की गतिशीलता को बढ़ा सकते हैं, क्योंकि गति का निर्धारण काफ़ी सीमा तक आनुवांशिक कारकों पर निर्भर करता है। पॉइंट सेवन में हम लिख सकते हैं जैव रासायनिक भंडार तथा उपापचय योग्यता। तो तीव्र गति व्यायामों में मांसपेशियों को अधिक मात्रा में ऊर्जा की आवश्यकता होती है और यह ऊर्जा हमें मांसपेशियों में फास्फोरस तथा क्रिएटिन फास्फोरस की पर्याप्त मात्रा से मिलती है। प्रशिक्षण के द्वारा एटीपी तथा सीपी की मात्रा तथा ऊर्जा आपूर्ति की दर में आवश्यकता अनुसार वृद्धि की जा सकती है। बेटा देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन और क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में आपसे पूछा गया है लचीलापन को परिभाषित करें और लचीलापन को विकसित करने के तरीकों की व्याख्या करें। तो सबसे पहले आपको लचीलापन की डेफिनेशन यहाँ पर देनी है और उसके बाद कम से कम तीन ऐसी विशेषताओं को बताना है जो इसको विकसित कर सकती हैं, तभी आपको पूरे चार नंबर मिलेंगे। तो लचीलापन की परिभाषा हम इस तरह से दे सकते हैं कि लचीलापन को एक जोड़ पर गति की अधिकतम सीमा के रूप में परिभाषित किया जा सकता है, जो कि बिना किसी अनुचित तनाव के एक जोड़ के बारे में संभव गति की सीमा है। लचीलापन एक सामान्य गुण नहीं है, यह एक विशेष जोड़ के लिए विशिष्ट होता है, जैसा कि घुटने या जोड़ों की एक श्रृंखला के लिए। इसका मतलब यह है कि कुछ जोड़ों में एक व्यक्ति की गति दूसरों की तुलना में बेहतर हो सकती है। लचीलापन को विकसित करने के तरीके निम्नलिखित हैं। तो सबसे पहले बैलिस्टिक स्ट्रेचिंग क्या होती है? ये व्यक्ति गति के दौरान इन स्ट्रेचिंग अभ्यास को करता है। यह गतिशील विधि मांसपेशियों को फैलाने के लिए उपयोग में होती है। हालांकि यह बहुत ज़्यादा प्रभावी है। अधिकांश विशेषज्ञ इस पद्धति की अनुशंसा ही नहीं करते क्योंकि यह मांसपेशियों को अधिक बढ़ा सकती है और मांसपेशियों में दर्द या चोट का कारण बन सकती है। इस पद्धति में विभिन्न व्यायाम शामिल हैं, जैसे पैरों को स्विंग करना। सेकेंड है आपका स्टैटिक स्ट्रेचिंग। स्टैटिक स्ट्रेचिंग क्या होता है? यह स्ट्रेचिंग का सबसे सुरक्षित तरीका होता है, जिसमें मसल्स को सीमा तक स्ट्रेच करते हैं जब तक कि व्यक्ति को, करने वाले व्यक्ति को असहज महसूस ना होने लगे। इसमें दर्द शुरू नहीं होना चाहिए। अपने शरीर को वार्म अप करने के लिए स्ट्रेचिंग के पहले तेज कदमों से टहलना, अपनी जगह पर ही जॉगिंग करना, पाँच से दस मिनट की साइकिलिंग करना बेहतर होता है।
बेटा अब है आपका पैसिव स्ट्रेचिंग क्या है तीसरा। तो स्ट्रेचिंग का एक प्रकार पैसिव स्ट्रेचिंग भी होता है, जिसमें व्यक्ति को एक स्थिति में रहना पड़ता है, जबकि उसका अन्य साथी या कोई अन्य व्यक्ति शरीर पर बाहरी दबाव डालकर खिंचाव यानी स्ट्रेस को तेज करता है। एक अन्य प्रकार की स्ट्रेचिंग एक्टिव स्ट्रेचिंग भी है, जो फिटनेस के प्रति उत्साही लोगों के बीच बहुत ज़्यादा लोकप्रिय है। इसमें व्यक्ति को अपने शरीर को उतनी गहराई तक स्ट्रेच करना होता है जब तक कि अपनी सीमा या तनाव तक नहीं पहुंच जाए। अब उस स्थिति में कुछ सेकंड के लिए खड़े रहना है। अपनी मांसपेशियों को मजबूत करने के लिए लचीलेपन को बढ़ाने के अलावा स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज में और भी कई तरह के फायदे पहुंचाती है। तो बेटा ये थे लचीलेपन को बढ़ाने के तरीके। बेटा क्वेश्चन नंबर अठारह और ये आपका लास्ट क्वेश्चन है। इनमें से कोई भी तीन क्वेश्चन आपको करने थे पंद्रह से अठारह तक। जो भी एक क्वेश्चन आपको नहीं आता वो आप छोड़ सकते थे और सेम इसी तरह से आपका बोर्ड पैटर्न भी आने वाला है सेकंड टर्म एग्जाम में। तो क्वेश्चन नंबर अठारह है बेटा आपका कि पवन मुक्तासन के लंबे समय तक उपयोग के बारे में इसके मतभेदों के साथ इसका वर्णन करें और इसका एक चित्र भी बनाएं। ठीक है, तो पवन मुक्तासन, अपनी पीठ के बल लेट जाएं। सबसे पहले अपने पैरों और हाथों को अपने शरीर से मिलाकर गहरी सांस लें, आराम करें। गहरी सांस लेकर अपने पैरों को 90 डिग्री तक ऊपर उठाएं और पूरी तरह से सांस को छोड़ दें। आप एक सांस और लें, दोनों घुटनों को अपने छाती के पास ले जाएं और घुटनों को हाथ से पकड़कर पेट के निचले हिस्से पर दबाएं। सांस को पूरी तरह से छोड़ दें। फोर में आपको क्या करना है, कुछ सांसों तक घुटनों को इसी कंडीशन में मोड़ के रखना है और सांस को बाहर छोड़ते हुए जांघ और घुटनों को पेट पर दबाना है। अपने हाथ से दबाव बनाने की कोशिश करनी है। गहरी सांस लेकर अपने सिर, गर्दन और छाती को ऊपर उठाएं और उन्हें अपने घुटनों के करीब ले आएं। हो सके तो अपनी ठुड्डी को अपने घुटनों के बीच में ले जाएं। सुनिश्चित करें कि आपका सिर और चेहरा घुटने के करीब है। इस प्रकार पेट की मांसपेशियों पर दबाव डालें। पेट के अंगों के आसपास की अवांछित गैस हवा बाहर निकलने में मदद होती है। अब सिक्स में सिर और गर्दन की स्थिति को यथावत बनाए रखने पर ध्यान केंद्रित करते हुए कुछ सांसों के लिए आपको इसी मुद्रा में बना रहना है। प्रत्येक सांस छोड़ने के साथ जांघों को छाती के करीब और गहराई में दबाए रखना है। चेहरे को घुटने के अंदर जितना जा सकता है लेकर जाना है। पॉइंट नंबर सेवन में धीरे धीरे सांस लेते हुए शरीर को स्थिर रखते हुए संतुलन बनाए रखने की कोशिश करनी है।
अब सांस भरते हुए गर्दन और सिर को घुटनों से छोड़ दें, पूरी तरह से सांस को छोड़ दें और सांस लेते हुए पैरों को धीरे धीरे सीधा करें। उन्हें वापस 90 डिग्री पर ले आएं और सांस छोड़ते हुए पैर को 90 डिग्री से आराम की मुद्रा में छोड़ दें। ये 9 डिग्री ना होके बेटा 90 यानी 90 डिग्री है। पूरी सांस छोड़ते हुए पैरों को फैलाकर परस्पर लाएं और गर्दन को आराम दें। कुछ सांसें लें और फिर इसी क्रम को आगे जारी रखें। आप जितनी देर इस मुद्रा में रहोगे, आप पेट के आसपास की मांसपेशियां उतनी ही तेजी से ढीली होंगी। अब एक बहुत ज़्यादा ज़रूरी यानी कि पवन मुक्तासन करते हुए हमें किन सावधानियों का ध्यान रखना चाहिए। तो सबसे पहला है, अगर आपके कमर में दर्द होता है तो इस अभ्यास को ना करें। घुटने में दर्द होता है तो भी इस आसन को ना करें और भोजन के तुरंत बाद भी यह आसन आप कभी भी ना करें। अब देख लेते हैं बेटा आपका चित्र पवन मुक्तासन का। तो बेटा ये है आपका पवन मुक्तासन का चित्र जो आपको बनाना है। तो दोस्तों ये था आपका पूरा का पूरा MODEL TEST PAPER solution के साथ, वो भी hindi medium में। आशा करती हूँ बच्चों आपको सब अच्छे से समझ आया होगा और इससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी, अच्छे मार्क्स आप अचीव कर पाएंगे। तो बेटा मेरी वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। इसके अलावा आपको कौन से सब्जेक्ट के, अ, MODEL TEST PAPER का हिंदी में सॉल्यूशन चाहिए वो भी कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। इसी के साथ ही साथ बच्चे मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो।